प्रश्नावली आठ दशमलव एक, प्रश्न नंबर एक, इसमें है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर चौबीस सेंटीमीटर और बी सी बराबर सात सेंटीमीटर है। निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले हमें त्रिभुज बनाना है और जो भुजा नहीं दी हुई है उसको ज्ञात करना है। तो इसकी त्रिभुज की बात करें तो इसमें बी इसका समकोण है, तो बाकी ए और सी इस तरह से हो जाएगा। हमें पता है इसमें ए बी चौबीस सेंटीमीटर और बी सी सात सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो ए सी नहीं पता हुआ है। तो यहाँ से पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय से हमारा होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ए सी स्क्वायर बराबर यहाँ पर बी सी दिया हुआ है सात प्लस ए बी चौबीस। तो यहाँ पर ए सी स्क्वायर बराबर सात सत्ता उनचास प्लस चौबीस का चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा पाँच सौ छिहत्तर। अब इस दोनों को ऐड करेंगे तो हो जाएगा छः सौ पच्चीस। अब ए सी जब इधर स्क्वायर इसका हटेगा इधर करणी लग जाता है छः सौ पच्चीस। अब करणी छः सौ पच्चीस का मान होता है पच्चीस, तो यहाँ पर हमारा ए सी बराबर आ गया पच्चीस। अब हमारे पास सारे मान हैं। अब हम पहला क्वेश्चन, अब हम पहला क्वेश्चन जिसमें हमें निकालना है साइन ए, तो साइन ए बराबर हो जाएगा हमारा होता है साइन ए होता है लंब बटा कर्ण, तो हो जाएगा बी सी बटा ए सी। बी सी हमारा दिया हुआ है सात और ए सी हमारा आया है पच्चीस, तो ये हो गया हमारा साइन ए। और अगला निकालना है हमें कॉस ए, तो कॉस ए होता है आधार बटे कर्ण, आधार इसमें है ए बी और कर्ण है इसमें ए सी, तो ए बी हो गया हमारा चौबीस और कर्ण हो गया हमारा पच्चीस, तो इसका उत्तर हो गया चौबीस बटा पच्चीस। इसी तरह से दूसरे क्वेश्चन में, दूसरे क्वेश्चन में हमें निकालना है साइन सी, तो साइन सी, अब यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है कि जब यहाँ पर जो कोण दिया होता है उस कोण के सामने वाला उसका लंब होता है। तो यहाँ पर सी कोण ये है, इसके सामने वाला लंब कौन सा हो जाएगा, ये जो ए बी है ये लंब हो जाएगा और जो जो बी सी है ये आधार हो जाएगा। तो इस प्रकार से साइन सी होता है हमारा लंब बटे आधार, तो लंब हमारा हो गया यहाँ पर लंब ए बी और कर्ण हमारा हो गया ए सी, तो ए बी हमारा हो गया चौबीस और ए सी हो गया हमारा पच्चीस। इसी तरह से कॉस सी की बात करें तो कॉस सी होता है हमारा आधार बटा कर्ण। तो आधार इसमें क्या है, आधार इसमें है बी सी और कर्ण क्या है इसमें ए सी। तो बी सी हमारा हो गया सात और जो ए सी है कर्ण वो हमारा हो गया पच्चीस। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया।